मेरी मम्मी कहती थी कि जिंदगी गुलगप्पे जैसी होंदी है, पेट पले ही पर जावे, मन नहीं परता फिल्म लगभग पोने तीन घंटे के तो जैसा लगा कि ज्यादा लंबिक है जिए वह तो मिंटर्वेल के बाद में निकाली रहा था, मगर रुग्या मेने बोला कहा अच्छी होगी फिर नहीं अच्छी मज़ा ही नहीं है, मतलब इंटर्वल के पहले भी बोरिंग लगे कुछ भी नहीं बिल्कुल पूरे पकव बिल्कुल पकव आउट ओफाइब कितने देंगे वाल नमबर मुवी है और बताया है जिंदगी के बारे में उसमें किस्तों जो करता बगवा नहीं करता है, मतलब एक फोरेश्ट गम का रिमेक है तो इंडियन ओडियंस के हिसाब से जो के ज़ए किस तरह से बनी बढ़िया वड़िया एक नमबर अमिर्खान का पर्फोमेंस के साथ बोथ बढ़िया करेक्टर में पहली बार आये वहा तो तो सिक के करेक्टर को जश्टिफाइब कर पाए कर पाई है हाँ अ पूरा गया और जो फोर सिप्धों के मर्दांगी बहुत बढ़िया आपको देखा यूटूब पैड़िया अच्छी में अमेर खान का पर्फोर्मेंस पर्फोर्मेंस बहुत अच्छा उनका हमेशे अच्छी काम करते हो तो मुवी बेस्ट है, देखने लाए एक मुवी है देखने लाए, ओल्टो फाइब केतने रहेंगे? ओल्टो इसको फोल स्टार सर कैसे लगे मुवी? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया एक नंबर मुवी, एक नंबर सर कैसे लगे मुवी? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया बहुत अच्छी है, अमिर खान का काम कैसा था? बहुत अच्छा काम है, पर Mr. Perfectionist बोलते हैं जो हिसे ही भूलता है बहुत तो नहीं करती है? नहीं, बिल्कुल भी नहीं बहुत अच्छी स्टोरी एंड तक बाहन के रखेंगे आपको क्योरियोसिटी होगी मुवी खत्म होने का और भी लगता है कि कुछ होगा जिसे मारोल की ओविज में आपको एक्सपेक्ट करते हो ने को दिखाएगा जिसार कैसे लेगी मुवी क्या नहीं अच्छा लगा फिल् अन्हीं अच्छा जए द्टिन अच्छाओ ने केभाट अच्छा अच्छा अमेर का परफोंसे के साथ बहुत अच्छान थे लिए थाप्रवसर्मेंस मीर परफोंस बहुत अच्छा अस्टां के नांसमीं तोड़ा.. ऑफ न जए कर एक्से पर बहुत अच्छ दिक्स demand this Slack कि म